Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 21 अप्रैल 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के important News और Explained page जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। देखो, फर्स्ट तो वही अभी कोविड नाइन्टीन सेकेंड वेव फ़िलहाल वही कंटिन्यू चल रही है, तो फ्रंट पेज तो देखो उसी से फुल है पूरा का पूरा, जिसमें अभी गवर्नमेंट की तरफ से जो एक ओपन किया गया है स्कोप, एक तो ये कि 18 साल से ज़्यादा के जो लोग भी हैं इंक्लूडिंग you and मी, आप भी अगर 18 साल से ज़्यादा हो तो आपको डेफिनेटली अब वैक्सीन लगवाना है 1 मई के बाद में। ओके, दूसरी तरफ आप देखोगे कि वैक्सीन को आप एक तरीके अलग अलग कंट्रीज़ की क्या पॉलिसी रही, क्या प्लान रहे। कुछ कंट्रीज़ ने रिलाई करना शुरू किया था, जैसे आप वैक्सीन डेवलपमेंट की बात करें तो अक्टूबर नवंबर 2020 की अगर बात की जाए तो उस टाइम पर वैक्सीन्स का stock pile, that means storage करना शुरू कर दिया था यूएसए जैसे या फिर यूके जैसे कंट्रीज़ ने, ठीक है। जबकि हम रियल टाइम सप्लाई पे डिपेंडेंट हैं, that means कि अभी जो प्रोडक्शन है वैक्सीन्स का वो हमारे पास में अवेलेबल होगा और उसी के बेसिस पे हम वैक्सीनेशन के प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे। तो बेसिकली वैक्सीन को लेकर की सारी तरफ यहाँ पे बताया जा, मतलब न्यूज़ बताई जा रही है सारी की सारी। इसके अलावा जॉनसन एंड जॉनसन ने भी अपनी तरफ से अप्लाई कर दिया है कि ब्रिजिंग ट्रायल कर लिया जाए, क्योंकि जॉनसन एंड जॉनसन के जो वैक्सीन डोसेज हैं वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में ऑलरेडी चल रहे हैं। तो ऐसे में हमारे यहाँ पर एक प्रपोजल है, एक प्रोविज़न है बेसिकली कि अगर वेस्टर्न रेगुलेटर्स ने किसी भी कंट्री में अलाउ किया हुआ है उस वैक्सीन को, तो हमारे यहाँ पर ट्रायल करके सौ सौ लोगों के लगभग, तो फिर उसके बाद में जैसे उनका रिजल्ट अच्छा आ जाता है India में उन वैक्सीन्स का, तो उनको हमें भी, हम भी अलाउ कर देंगे। तो इसको बोला जाता है वैक्सीन ब्रिजिंग ट्रायल। तो जॉनसन एंड जॉनसन ने इसके लिए अप्लाई किया है। इधर आप देखोगे कि सेंटर ने ये कहा है कि वैक्सीन की जो प्राइसेस हैं वो थोड़ी सी बढ़ाई जाएगी, और साथ में ये भी कि अब 50% जो लाइबिलिटी रहेगी वो सेंटर की और 50% स्टेट्स की। तो ऐसे में स्टेट्स जो कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि आप अपने हाथ झाड़ करके नहीं जा सकते हो, ठीक है। तो ऐसे में जो ऑपोजिशन पार्टी, ऑपोजिशन रूलिंग जो स्टेट्स हैं वो इस चीज़ की डिमांड कर रहे हैं कि सेंटर अपनी जिम्मेदारी पूरी करे। बट बेसिकली जो कुछ भी है वो आपके सामने है ही। और इसके अलावा हम आर्टिकल जो देखने वाले हैं वो ये कि हाई कोर्ट जो है वो क्राइसिस में है, ये बात कही गई एक सुप्रीम कोर्ट की बेंच के द्वारा, जिसको हेड तो किया जा रहा chief justice of India S A Bobde ji के द्वारा, और दूसरे दो जजेस हैं एस के कौल और सूर्यकांत, जस्टिस सूर्यकांत। तो इन्होंने कुछ अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिए हैं, उन स्टेटमेंट्स को यहाँ से समझेंगे। साथ में इसी आर्टिकल को एसोसिएट करके आगे भी दो आर्टिकल्स दिए हुए हैं हाई कोर्ट्स में एडोक जजेस की अपॉइंटमेंट को लेकर के, और ये हाई कोर्ट्स इन क्राइसिस इसको लेकर के। तो तीन आर्टिकल से तीनों को एक स्ट्रेच में हम कंसिडर कर लेंगे। ओके, इसके अलावा देखो और तो कोई है नहीं। इधर आप देख सकते हो कि हीरो ने अपने खुद के प्लांट्स को बंद कर दिए। हीरो मोटर बाइक जो ग्रुप है ना, उन्होंने अपने खुद के प्लांट्स को बंद कर दिया क्योंकि कोविड केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो ऐसे में ये एक्शन लेने वाली ये India की पहली बड़ी फर्म है, बड़ी कंपनी है, ठीक है। तो ये एक अच्छी बात भी है कि अपनी तरफ से एक आ, कह सकते हो कि प्रिवेंटिव अप्रोच है ये, राइट, कि कहीं पर अगर वैक्सीनेशन प्रॉपर टाइम पे नहीं मिल रहा है या फिर केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं तो क्यों ना फिर वर्कर्स को बचाया जाए इस बीमारी से, ठीक है। बाकी तो और कोई है नहीं, देखो कोई भी काम का नहीं है। यहाँ पे क्रिमेटोरियम्स में देखो, शमशान घाटों में वेटिंग चल रही है, रात को दो दो बजे तक वहाँ पे लाइन लग रही है, टोकन लिया जा रहा है तब जाके नंबर आ रहा है, मतलब एक तरीके से अंतिम संस्कार करने के लिए भी। आगे चलते हैं। बाकी फिर से वैक्सीन कोविड नाइन्टीन उसी के बारे में पूरी न्यूज़ है इस पेज पे। इस पेज पे हम देखेंगे ये वाला एक तो जो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हाई कोर्ट में जजेस की अपॉइंटमेंट को लेके जो अभी मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर है वो क्या है, और अभी जो सुप्रीम कोर्ट की इस बेंच ने हेड, जिसके हेड रहे chief justice of India S A Bobde, तो उन्होंने अपनी तरफ से क्या स्टेटमेंट दिए हैं, दोनों को हम देखेंगे। इसके अलावा आप देखोगे सुप्रीम कोर्ट ने रास्ता साफ कर दिया है, paved, that means paved way, मतलब रास्ता क्लियर कर दिया है एडॉक जजेस की अपॉइंटमेंट को लेकर के, ठीक है। तो ये दोनों आर्टिकल्स भी हम फर्स्ट वाले पेज के आर्टिकल के साथ एसोसिएट करके पढ़ेंगे। आगे चलते हैं। Explained page पे फर्स्ट आर्टिकल है कि कैसे और क्यों ऑक्सीजन थेरेपी की ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है। तो इसमें ऑक्सीजन की डिमांड, और अभी न्यूज़ भी है लेटेस्ट कि नासिक में अभी एक हॉस्पिटल में जो ऑक्सीजन सिलेंडर है वो लीक हो गया, ऐसे चलते बाईस जनों की डेथ हो गई वहाँ पे, ठीक है। तो एक तो देखो पेशेंट थे, रही सही में हॉस्पिटल में पहुँचने के बाद में भी अगर ये हाल होते हैं तो हमारा हॉस्पिटल सिस्टम या फिर हमारा health system, health care system कितना वीक है, कितना फ्रेजाइल है, कितना वल्नरेबल है, वो चीज़ दिखती है। तो थोड़े से कुछ पॉइंट्स तो इस आर्टिकल से देखेंगे। दूसरा आर्टिकल आपके सामने है Explained page का ही कि वैक्सीन जो कि मल्टीपल कोरोना वायरस स्ट्रेन्स को टारगेट करेगा, यह आर्टिकल बहुत अच्छा है, इसको हम डिटेल में देखेंगे। और तीसरा ये आर्टिकल है कि पाकिस्तान में रेडिकलिज्म इतना बढ़ गया है कि फ्रेंच एनवॉय को, मतलब फ्रेंच एम्बेसडर को वहाँ से भेजने पर उतावले हो चुके हैं। तो पूरा मुद्दा हम जानेंगे ये क्या है। आगे चलते हैं। वर्ल्ड पेज पे हम देखें तो वही पाकिस्तान वाला मुद्दा फिर यहाँ पर कंटिन्यू है। आप यहाँ पर देखो कि पाकिस्तान की सरकार कितने ज़बरदस्त तरीके से घुटने टेक चुकी है कि फ्रेंच एम्बेसडर को हटाने के लिए या फिर अपने देश से भेजने के लिए आपको देखोगे कि पार्लियामेंट में भी रेजोल्यूशन इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। तो ये बहुत ही बड़ा मुद्दा है अपने आप में देखा जाए तो, कि एक इशू जो इस्लामिज़्म को लेकर के इतना हाईलाइट किया जा रहा है। तो इस आर्टिकल को देखेंगे क्योंकि इस्लामिज़्म के लीडर्स में एक होड़ सी बन पड़ी है अभी बेसिकली, जिसमें एक तरफ टर्की, पाकिस्तान और मलेशिया अपने को लीडर साबित करना चाह रहे हैं, तो दूसरी तरफ जो एग्जिस्टिंग लीडर्स हैं जिनमें सऊदी अरब बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक कंट्री, तो सऊदी अरब जैसे कंट्रीज़ ने कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया फ्रांस में जो अभी इस्लामिज़्म को लेकर के जो भी बातचीत हुई है, जो फ्रेंच प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रो ने अपने स्टेटमेंट्स दिए हैं, उन स्टेटमेंट्स में ये कहा कि हम सेक्युलर कंट्री हैं, राइट। तो उस केस में यहाँ पर इस्लामिज़्म को हाईलाइट करते हुए पाकिस्तान की पार्लियामेंट में रेजोल्यूशन लेना, और एक रेडिकल पार्टी है पाकिस्तान की जिसका नाम है तहरीक लबाइक, ठीक है, तो ये लगातार दबाव बनाए हुए हैं। आप देखो भीड़, और इस भीड़ में देखो जवान लड़के, मतलब हदें हो रही है, क्या है ये चल रहा है, जो भी है कोई कोई नहीं, पर रिलीजियस इशू है, अपने अपने कंट्रीज़ का अपने अपने तरीके से देखा जाता है, ठीक है, तो उस हिसाब से देख लेंगे, राइट। दूसरी तरफ अगर हम देखें कि सी जिनपिंग चाइना के प्रेसिडेंट ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट्स दिए हैं कि भाई हम यूएसए के साथ में हमारी राइवलरी तो चल रही है, ये तो एक है रियलिटी, पर हम कहीं पर भी एक यूनिपोलर या हेजेमोनी नहीं बनाना चाहते। मतलब यूएसए ने जब यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के बाद में जो पावर असर्शन रखा था, पावर अपने हाथ में रखी थी, बोलो वो चीज़ हम हमारे हाथ में नहीं रखेंगे। अब देखने वाली बात है, हाथी के दांत खाने के कुछ और, दिखाने के कुछ और, इनमें से कुछ भी हो सकता है। आपके लिए छोटी सी टास्क है, म्यांमार क्राइसिस के लिए आसियान समिट होगी अभी, क्योंकि म्यांमार में मिलिट्री कू हो गया और अभी मिलिट्री रूल ही चल रहा है, और, और प्रो डेमोक्रेसी जो भी आप कहोगे प्रोटेस्टर्स हैं उनको सीधे मौत के घाट उठाया जा रहा है, ठीक है। तो आपके लिए काम क्या है, आसियान के बारे में UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से डेटा कलेक्ट करना, क्योंकि इस इंस्टीट्यूशन के बारे में, इस पर्टिकुलर बॉडी के बारे में क्वेश्चन कई बार प्रीलिम्स में पूछ लिया जाता है, तो आप ये ज़रूर देखोगे, ठीक है। दूसरी तरफ आप यहाँ पे देखोगे कि पाकिस्तान में एक जर्नलिस्ट को ही मार दिया गया है जब उसने मिलिट्री को क्रिटिसाइज़ किया, तो ऐसे में बहुत रेडिकलिज्म चल रहा है। खैर कोई नहीं, आगे चलते हैं। इकोनॉमी page से अगर हम देखें तो हम बात करेंगे कि इंपोर्ट ड्यूटी रेमडेसिविर, अभी ये एंटीवायरल ड्रग है बेसिकली, तो कोविड नाइन्टीन को ट्रीट करने के लिए रेमडेसिविर को एक रामबाण माना जा रहा है। तो ऐसे में रेमडेसिविर पे इंपोर्ट ड्यूटी जो है वो कम कर दी गई है, बंद कर दी गई है। तो इसी चीज़ के लिए ये आर्टिकल है। तो Discuss करने लायक तो कुछ है नहीं, मेन जो चीज़ थी वो हमने देख ली। फिर नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो है कि मोटर और जो क्रॉप इंश्योरेंस है वो तो रिड्यूस हो गया है, लोगों ने इंश्योरेंस कराना बंद कर दिया मोटर का और खेती का, बजाय कि हेल्थ इंश्योरेंस जो है वो बहुत ज़्यादा राइज हो गया। ये असर है कोविड नाइन्टीन का, ठीक है। तो ये चीज़ बताई जा रही है। तो इसमें भी केवल डेटा एनालाइज किया जा रहा है, ज़्यादा कुछ काम का है नहीं हमारे लिए डेटा। इधर आप देखोगे कि जो सिबिल स्कोर देखा जाता है ना, जब भी कोई लोन लेता है तो उसके लिए जो एक ऑर्गेनाइजेशन है जो देखती है कि हाँ लोन रीपेमेंट में कौन कैसा परफॉर्म कर रहा है, तो वो है ट्रांस यूनियन सिबिल। तो उनके द्वारा बताया गया है कि अभी जो नए कंज्यूमर्स आए हैं ना, जो न्यू टू क्रेडिट, मतलब जो उधार लेने वाले नए कंज्यूमर्स हैं, उन लोगों का सिबिल स्कोर 700 से ज़्यादा आ रहा है, और वो भी लगभग लगभग 100 में से हर 72.3%। कहने का मतलब कि 72.3% जो अभी नए जो डेटर्स हैं या कह सकते हो जो उधार लेने वाले हैं, कर्ज लेने वाले हैं बैंकों से, उनका स्कोर, सिबिल स्कोर 700 से ज़्यादा आ रहा है, जो कि एक अच्छा साइन बताया जा रहा है कि अभी डिफ़ॉल्ट नहीं कर रहे हैं लोन को, लोन को टाइम पे चुका रहे हैं। वैसे कुछ काम का नहीं है, बस जानना ज़रूरी था, वो जान लिया। इधर आप देखोगे यूके, यूएस और अलग-अलग कंट्रीज़ इंडिया से ट्रैवल बैन कर रहे हैं। क्यों? देखो सीधी सी बात है, कोविड नाइन्टीन केसेस बहुत ज़्यादा आने लग गए हैं। इसके अलावा कैबिनेट ने अपनी तरफ से जो फाइनेंस बिल 2021 जो लाया गया था अभी बजट सेशन में, उस बिल को एक सेकेंड अमेंड करने के लिए बोला गया है। तो बेसिकली आपके लिए टास्क है यहाँ पर कि जो बजट वाला जो पोर्शन है ना पार्लियामेंट वाले सेक्शन में, एम लक्ष्मीकांत में, वो आप अच्छे से पढ़ोगे। उसमें finance bill first type finance bill और सेकंड टाइप फाइनेंस बिल, वो पूरी डिटेल आप अच्छे से देखोगे। बाकी इसमें तो अमेंडमेंट के लिए बोल दिया कि हाँ ठीक है, बहुत सारे चेंजेस लाए गए थे, 127 अमेंडमेंट्स इंट्रोड्यूस किए गए थे फाइनेंस बिल 2021 में, तो उनको अब थोड़ा और चेंज करने की बात की जा रही है, ठीक है। तो उन्हीं चीज़ों के अमेंडमेंट्स को अभी अलाउ कर दिया गया है, ठीक है। और आप देखोगे कि national bank for finance infrastructure and development, जो कि डेवलपमेंट बैंक्स हैं, उनकी बात की गई थी इसी बजट, इसी फाइनेंस बिल में। तो ये अलग-अलग प्रोविजंस बताए हैं, बट बेसिकली आपका काम जो है वो मैंने बता दिया, ठीक है, कि पार्लियामेंट वाले चैप्टर में आपको देखना है कि हाँ बजट सेशन के टाइम पे फाइनेंस बिल कौन-कौन से टाइप के होते हैं। क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस के आउटपुट 5.2% से कम रहे जितना एक्सपेक्टेड था, इसी के चलते महंगाई बढ़ी, ये हमें पता है ही, तो देखेंगे नहीं बिल्कुल भी। इसके अलावा आप देख सकते हो इधर कि सिडबी के नए एमडी के तौर पे अपॉइंट किया गया है अभी शिव, शिव, शिव सुब्रमण्यन रमन को, ठीक है, शिव एस रमन को, ये ध्यान रखेंगे आप, सिडबी के नए एमडी, ठीक है। अब देख लेते हैं जो आर्टिकल्स हैं उनको थोड़ा डिटेल में। ये क्रूड वाला जो था वो है बेसिकली इंडिया में प्रोडक्शन रिड्यूस हुआ है, ठीक है। तो अभी पिछले एक साल की बात करें तो तीस हज़ार चार सौ इक्यानवे थाउजेंड मैट्रिक टन्स ये इतना प्रोडक्शन हुआ क्रूड ऑयल का, और अट्ठाईस हज़ार छः सौ सत्तर million metric standard cubic metre ये नेचुरल गैस का प्रोडक्शन हुआ, जो कि जितना टारगेट था ना उस टारगेट से क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन तो रहा साढ़े पाँच परसेंट कम और नेचुरल गैस का प्रोडक्शन रहा टारगेट से चौदह पॉइंट नौ परसेंट, लगभग पंद्रह परसेंट का कम। आज हमारी जो बेसिक नीड्स हैं, हमारी नीड्स है ना क्रूड ऑयल की, वो हम पूरी करते हैं इंपोर्ट से लगभग पचासी प्रतिशत, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ थी, वो बतानी ज़रूरी थी, इसलिए मैंने एक बार ये पहले डिस्कस किया। अब चलते हैं फ्रंट पेज से।
फ्रंट पेज पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल है crisis in high courts. Supreme court ने टाइमलाइन बोली है कि गवर्नमेंट को अब जल्दी से जल्दी जजेस के नाम फाइनलाइज करने के लिए एक टाइमलाइन पे काम करने की ज़रूरत है, जो कि चार महीने बोले बोले चार महीने के अंदर अंदर पूरा प्रोसेस कंप्लीट होना चाहिए। ये देखो 18 वीक्स की बात की जा रही है, ठीक है। तो अभी बेसिकली हाई कोर्ट्स में प्रॉब्लम क्या चल रही है कि 40% तक वैकेंसी चल रही है और केसेस बहुत पेंडिंग है। तो ऐसे में हाई सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एस ए बोबडे जी और साथ में इनके द्वारा इनके अला इनके अलावा जस्टिस एस के कौल और जस्टिस सूर्यकांत, ये साथ में बैठ कर के इन्होंने बोला कि ये जो प्रोसीडिंग्स होगी, देखो हाई कोर्ट्स में अपॉइंटमेंट से पहले इंटेलिजेंस ब्यूरो की रिपोर्ट भी सबमिट होती है, ठीक है। तो इंटेलिजेंस ब्यूरो की रिपोर्ट चार से छः हफ्तों के अंदर अंदर आ जानी चाहिए। फिर उसके बाद में हाई कोर्ट कॉलेजियम जो है वो फिर अपने डिस्कशन को, जो भी नाम फाइनलाइज होगा वो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को भेजेगा। तो यहाँ क्या हो गया कि हाई कोर्ट में अगर जजेस को अपॉइंट करना है तो एक कॉलेजियम तो देखो सेटअप होगा कहाँ पे, हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट में जो कॉलेजियम सेटअप होगा उसको इंटेलिजेंस ब्यूरो की रिपोर्ट भी मिलेगी जजेस की अलग अलग कंडक्ट के बारे में कि कोई जज कोई बैंकरप्ट तो नहीं है, कोई जज गलत एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व तो नहीं है। उन सारी चीज़ों के बारे में इंटेलिजेंस ब्यूरो सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करेगा हाई कोर्ट की कॉलेजियम को। और कॉलेजियम बेसिकली क्या होता है, जजेस का ग्रुप, चार सीनियर मोस्ट जजेस बैठते हैं। ये हाई कोर्ट लेवल की बात हो रही है, सुप्रीम कोर्ट लेवल की नहीं हो रही है। फिर वो हाई कोर्ट कॉलेजियम जो है वो नाम रिकमेंड कर देगा सेंट्रल गवर्नमेंट को। सेंट्रल में जो लॉ मिनिस्ट्री है उनके पास में नाम पहुंच जाएंगे कि भाई ये ये नाम हमारी तरफ से रिकमेंड किए जाते हैं। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट उस रिकमेंडेड नेम्स को, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट तक आठ से बारह वीक के अंदर अंदर पहुंचा दे। तो ओवरऑल आप आठ से बारह और चार से छः वीक्स को ऐड करो तो कितना हो गया, अट्ठारह वीक्स हो गया। तो अट्ठारह वीक्स के अंदर अंदर हाई कोर्ट्स में जजेस की अपॉइंटमेंट हो जानी चाहिए, ये बात बोली गई इस बेंच के द्वारा। तो बेसिकली जो अभी तक मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर अभी तक स्टैब्लिश हुआ है ना अलग अलग जुडिशियल ऑर्डर्स के बेसिस पे, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था। मतलब जो मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर, मतलब जो प्रोसेस है, जो प्रक्रिया है जिसके आधार पे जजेस की अपॉइंटमेंट होगी हाई कोर्ट में, उसमें ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं था कि गवर्नमेंट को अठारह महीने अठारह हफ्तों के अंदर अंदर अपना वर्डिक्ट देना पड़ेगा कि किस जज को अपॉइंट करना है, किसको नहीं करना है। तो ये चीज़ पहली बार आई है कि अट्ठारह हफ्तों के अंदर अंदर अपॉइंटमेंट हो जानी चाहिए। अब चलते हैं इसी कंटेंट को कंटिन्यू करते हुए नेक्स्ट जो आर्टिकल है उनके अंदर। तो कंटिन्यू करते हुए हम देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ने टाइमलाइन फिक्स कर दी जजेस के लिए कि हाँ भाई मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर जो पहले चलता आ रहा है उससे बिल्कुल शिफ्ट कर दिया।
अभी तक जो memorandum of procedure for the appointments of the जजेस in high court and supreme court, अगर उसकी बात करें तो इसके पीछे चार इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट्स हैं जिनको हम बोलते हैं जजेस केस। फर्स्ट जजेस केस आया 1981 में, सेकंड जजेस केस आया 1993 में, थर्ड जजेस केस आया 1998 में, इन और फोर्थ जजेस केस आया 2014 का जो एनजेएससी एक्ट था उसको डिक्लाइन करने में 2016 में। तो ऐसे चार जजेस केस आ गए हैं सुप्रीम कोर्ट और या हायर जुडिशियरी में जो जजेस की अपॉइंटमेंट है उसको लेकर के। तो जो प्रोसीजर है उसमें सिंपल सा ये है कि consultation with chief justice of India, ये लिखा हुआ है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कि प्रेसिडेंट जब भी हायर जुडिशरी में अपॉइंटमेंट करेंगे जजेस का तो वो कंसल्ट करेंगे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ में। तो इस कंसल्टेशन टर्म को लेकर के ये अलग-अलग केसेस आए और इनमें अल्टीमेटली क्या वर्डिक्ट निकल के आया कि बोला कोलेजियम सिस्टम काम करेगा जिसमें सुप्रीम कोर्ट, कोर्ट के चार, चार जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं वो साथ में बैठेंगे और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के अलावा जो चार हैं सीनियर मोस्ट उनका, और वो फिर नाम रिकमेंड कर देंगे प्रेसिडेंट को और प्रेसिडेंट फिर उस नाम के ऊपर साइन कर देंगे। अब प्रेसिडेंट के पास में एक तो है कि हाँ प्रेसिडेंट के पास में लिस्ट आ गई मान लो जजेस के अपॉइंटमेंट के लिए, तो वो एक बार में ना करके प्रेसिडेंट को लगता है कि कुछ गड़बड़ है। प्रेसिडेंट बेसिकली काम कैसे करेंगे आपको पता ही है, on the aid and advice of council of ministers, जिसका लीडर कौन होता है, प्राइम मिनिस्टर। तो ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जब तक कहे प्रेसिडेंट को हाँ नहीं कह देती तब तक ये अप्रूवल भी नहीं मिलेगा, अपॉइंटमेंट भी नहीं होंगे। तो एक बार तो प्रेसिडेंट जो लिस्ट एक बार कॉलेजियम ने सेंड कर दी उसको रिव्यू के लिए भेज सकते हैं। अब मान लो बिना कोई चेंजेस के कॉलेजियम फिर से उसी लिस्ट को भेज देता है, उन्हीं जजेस के नाम को प्रेसिडेंट के पास भेज देता है, तो प्रेसिडेंट के ऊपर अब ये ऑब्लिगेशन है कि अब उस जज की अपॉइंटमेंट फाइनलाइज कर दे ही। तो ये चीज़ आप ध्यान रखोगे। बाकी चीज़ें जो हैं वो चीज़ें अभी टेम्प्रेरी पॉइंट ऑफ व्यू से बताई गई है और मेन जो वर्डिक्ट का जो कंक्लूजन है ना, अभी जो लेटेस्ट जो वर्डिक्ट आया है सुप्रीम कोर्ट की इस पर्टिकुलर बेंच के द्वारा, तो उसमें यही है कि चार महीने के अंदर अंदर अपॉइंटमेंट हो जानी चाहिए। और ये जो टाइमलाइन फिक्स करना है ना, ये टाइमलाइन फिक्स करना अभी तक जितना भी प्रोसीजर फॉलो किए गए हैं उससे बिल्कुल अलग है। बेसिकली मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर ये भी कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं दिया हुआ है। ये जो चार डिफरेंट अलग अलग केसेस है ना, इन केसेस के बेसिस पे ही ये एक प्रोसीजर अपने आप में डेवलप हो गया है, ठीक है। और एनजेएसी और जो नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ये अभी तक आपने नहीं देखा है, इसका वीडियो अपलोडेड है Gargi Classes पर ही, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहा हूँ, आप इसको देख लोगे तो और डिटेल में समझ में आएगा कि ये जो फोर्थ जजेस केस था वो क्या मुद्दा था पूरा का पूरा। और अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो अब एनजेएसी में सरकार अपना खुद का रोल जो प्ले करना चाहती है कि हाँ जजेस की अपॉइंटमेंट में गवर्नमेंट से भी पूछा जाए, एग्जीक्यूटिव्स का भी रोल हो, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि जो हमारा बेसिक स्ट्रक्चर है उस बेसिक स्ट्रक्चर में पावर सेपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और जजेस की अपॉइंटमेंट के लिए अगर एग्जीक्यूटिव का रोल अगर हाईलाइट होने लग गया तो उस केस में फिर बाद में ये पावर सेपरेशन खत्म हो जाएगा। तो बेसिक स्ट्रक्चर के डॉक्ट्रिन को ध्यान में रखते हुए एनजेएसी, जिसको हम बोल रहे हैं नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स कमीशन, ठीक है, और साथ में नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, इन दोनों को बिल्कुल अनल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया था जुडिशियरी ने, ठीक है। दूसरी तरफ आप देखोगे सुप्रीम कोर्ट ने रास्ता भी क्लियर कर दिया है आर्टिकल 224 के अंडर में, 224 ए के अंडर में, कि भाई अब हाई कोर्ट्स में जो वैकेंसीज हैं बहुत ज़्यादा है, क्योंकि 40% के लगभग हाई कोर्ट में सीटें खाली पड़ी हैं, जितना स्ट्रेंथ है उसके कंपैरिजन में 40% तक खाली पड़ी है। तो ऐसे में एडोक जजेस का अपॉइंटमेंट करना, ठीक है, जिससे कि जो केसेस बैकलॉग्स में चल रहे हैं, बहुत बहुत ज़्यादा ड्यू हो रहे हैं केसेस, उनको ख़त्म किया जा सके। तो देखो ये अपॉइंटमेंट जो होती है ना, ये अपॉइंटमेंट करने के लिए chief justice of high court इस प्रोसीजर को शुरू करते हैं, एडोक जजेस की अपॉइंट। एडोक का मतलब हो गया टेम्परेरी तौर पे जजेस को अपॉइंट करना। तो इसके पीछे क्या-क्या प्रोविजंस या क्या-क्या कंडीशंस देखते हैं chief justice of that particular high court कि हाँ ये कंडीशंस होंगी तब जाके एडोक जजेस की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो पहला तो ये कि जितने भी वैकेंसीज हैं, ठीक है, वो वैकेंसीज अगर टोटल जितनी सैंक्शन स्ट्रेंथ है, मान लो 100 जजेस एक हाई कोर्ट में होनी चाहिए, एग्जांपल दे रहा हूँ, तो उसमें अगर 20 सीटें खाली हैं तो ऐसे में एडोक जजेस की अपॉइंटमेंट के लिए उस हाई कोर्ट के जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट कर सकते हैं। दूसरा, एक पर्टिकुलर कैटेगरी के केसेस की बात करें, वो पिछले 5 सालों से लगातार बाकी रह रहे हैं एक पर्टिकुलर कैटेगरी के, ठीक है, मान लो सिविल इशू है या ज़मीन से लेकर के कोई मुद्दा है, तो एक, एक मुद्दा नहीं, बहुत सारे मुद्दे उस ज़मीन वाले ही हैं जो उनको सॉर्ट आउट ही नहीं कर पा रहा वो हाई कोर्ट, तो ऐसे में एडोक जजेस का अपॉइंटमेंट हो सकता है। या फिर 10% से ज़्यादा पेंडिंग केसेज हैं वो 5 साल से ज़्यादा पुराने हैं, ऐसे में भी एडोक जजेस की अपॉइंटमेंट की जा सकती है। या फिर डिस्पोजल रेट जो है वो बहुत ही कम है, जबकि नए केसेस तो बहुत सारे आ रहे हैं पर जो पुराने केसेस हैं उनको डिस्पोज करने में हाई कोर्ट जो है वो फेल हो रहा है। तो ऐसी कंडीशंस को देख करके हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वो एडोक जजेस की अपॉइंटमेंट के लिए सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट कर सकते हैं। फिर आगे फिर आपको प्रोसीजर देखना है किसमें, सुप्रीम कोर्ट वाला जो चैप्टर है, हाई कोर्ट वाला जो चैप्टर है, वहाँ पर एडोक जजेस की अपॉइंटमेंट से रिलेटेड पूरी डिटेल दी हुई है एम लक्ष्मीकांत में, वो डिटेल आप देखोगे, ठीक है। चलते हैं आगे।
Explain page पे जो नेक्स्ट आर्टिकल है that is oxygen की ज़रूरत क्यों है और क्या काम करती है। देखो कोविड नाइन्टीन जब इन्फेक्शन हो जाता है किसी को तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है सांस लेने में, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीद, मतलब छोटी छोटी सांसें लेनी शुरू कर देते हैं। तभी तो रामदेव बाबा बोलते हैं ना, लंबी लंबी सांसें दो, प्राणायाम करो, अनुलोम विलोम करो, कपालभाति करो, ये किया करो आप भी, ठीक है, हेल्दी रहोगे। खैर ज्ञान की बात बाद में, पहले आप पॉइंट पे आ जाते हैं। तो सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम आती है, तो ऐसे में उनको ऑक्सीजन देना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि लंग्स की अगर आप स्ट्रक्चर देखो तो लंग्स का मेन काम क्या है, जो भी एयर जा रही है, जो भी आप एयर को इनहेल कर रहे हो, उस एयर में से ऑक्सीजन कंटेंट को जो ह्यूमन बॉडी का हमारा जो लंग होते हैं वहाँ पर छोटे-छोटे एयर सैक्स होते हैं, मतलब छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, होल्स होते हैं, ठीक है, जो कि लंग्स में बने होते हैं, जिसको हम बोलते हैं एल्वियोली, ठीक है। ये एल्वियोली जो है वो ऑक्सीजन को कैप्चर करता है और ब्लड वेसल्स के थ्रू फिर वो बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो ऐसे में ये लंग्स का जो फंक्शन है इसको बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है ये कोविड नाइन्टीन का जो वायरस है सार्स कोव टू। और ऐसे में आप जानते ही हो एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम आना शुरू हो जाता है, सांस लेने में प्रॉब्लम, लंग्स की फंक्शनिंग रुक गई, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग हो गई, तो ऐसे में फिर ऑक्सीजन सप्लाई प्रॉपर नहीं होगी, तो फिर रिजल्ट क्या होता है आपको पता ही है, फैटेलिटी बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं, डेथ हो जाती है ऐसे में एक एक इंडिविजुअल विक्टिम की जो सार्स कोव टू वायरस से इन्फेक्टेड है। तो ऐसे में उनको ऑक्सीजन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है, यही मेन चीज़ है। बाकी चीज़ें इतनी काम की है नहीं, हम बिल्कुल नहीं देखेंगे, आप खुद देख लेना। हम चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल के ऊपर जिसमें पूरी डिटेल देखेंगे कि ऐसा वैक्सीन जो कि मल्टीपल कोरोना वायरस के अगेंस्ट में कैपेबल है फाइट करने के लिए। देखो आपने अभी तक जितने भी वैक्सीन्स देखे हैं हमारे यहाँ पर कोविशील्ड और कोवैक्सीन है, इसके अलावा इंटरनेशनली हम देखें फाइज़र, मॉडर्ना और भी बहुत सारी जॉनसन एंड जॉनसन, ये सारी कंपनियों ने वैक्सीन बना दी और ये वैक्सीन चल भी रहे हैं। पर अभी जो सार्स कोव टू कोरोना वायरस को रोकने के लिए नया जो मेथड निकाल के लाए हैं डॉक्टर स्टीवन एल जेशनर और एक उनके साथ में जो कलीग्स हैं, ये basically university of Virginia health system के अंडर में काम कर रहे हैं, वहीं पर इन्होंने ये वैक्सीन डेवलप किया है। और ये इतना सस्ता होगा कि एक डॉलर में एक डोज, मतलब हमारे यहाँ पर पिछहत्तर रुपये या ज़्यादा से ज़्यादा अस्सी रुपये में आपको एक वैक्सीन की डोज मिल जाएगी, तो ये बहुत सस्ता रह पाएगा। तो इस वैक्सीन में जो अभी हम यहाँ पर बात करेंगे और जो एग्जिस्टिंग ऑलरेडी ट्रेंडिंग वैक्सीन्स हैं उनमें डिफरेंस क्या है, तो इसमें डिफरेंस है, ये देखो वो M R N A base. देखो अभी तक जो वैक्सीन्स अवेलेबल हैं वो सारे M R N A, मैसेंजर आरएनए बेस्ड, ठीक है, जो राइबोन्यूक्लिक एसिड होते हैं हमारी बॉडी में, तो एमआरएनए मैसेंजर आरएनए के ऊपर बेस्ड अभी तक वैक्सीन मार्केट में अवेलेबल है। और ये जो वैक्सीन इन्होंने डेवलप किया है डॉक्टर स्टीवन ने, वो है डीएनए बेस्ड। तो ये डिफरेंस है एक तो मेन। अब देखो ये जो वैक्सीन डेवलप किया गया है इसमें काम क्या किया करेगा, ये वैक्सीन कैसे करेगा कि आपने वायरस को कोरोना क्यों कहा, क्योंकि क्राउन जैसे स्पाइक्स निकले रहते हैं और वो जो स्पाइक्स स्पाइक्स हैं वो प्रोटीन का कंटेंट होता है और उस कंटेंट को क्या बोलते हैं, फ्यूजन पेप्टाइड, ठीक है। जैसे मान लो कोरोना वायरस के जो स्पाइक्स बाहर निकले रहते हैं छोटे छोटे आप देखते हो, उनके स्पाइक्स को बोलते हैं फ्यूजन पेप्टाइड। और उन फ्यूजन पेप्टाइड को ही टारगेट किया गया है कि अगर वो टारगेट हो जाता है तो वायरस को आप नल बना दोगे, एक नलीफाई कर दोगे उसे, इसके इफेक्ट को, जिससे कि वो ह्यूमन सेल्स के साथ में अटैच ना हो सके, और अटैच नहीं होगा तो फिर कोरोना वायरस बीमार कैसे करेगा। तो इसी चीज़ पर इन्होंने मेन काम किया है। दूसरे कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स की अगर बात करें जो ऑलरेडी चल रहे हैं, वो क्या करते हैं, टारगेट करते हैं फ्यूजन पेप्टाइड्स को, ठीक है ना, पर वो इतना ज़्यादा स्पेसिफिकली टारगेट नहीं करते हैं, वो पूरे वायरस पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो यहाँ पर मेन जो फोकस किया गया है ना वो फ्यूजन पेप्टाइड पे दिया गया है, और उसमें भी मेन फोकस रहा है डीएनए पे, ठीक है। एक डीएनए तैयार किया गया, डीएनए को आप कनेक्ट, मतलब डीएनए की आप कैसे करोगे तैयारी, जो फ्यूजन पेप्टाइड्स है ना, जो चिपकने वाले, जो बाहर की तरफ जो प्रोटीन स्पाइक्स हैं, उनको आपने क्या किया, एनकोड कर दिया डीएनए के हिसाब से, और उसका फिर इन्फेक्शन कर दिया एक बैक्टीरिया पे। अब ये चीज़ ध्यान रखना, UPSC में क्वेश्चन आया हुआ है कि वायरस किस किस को इन्फेक्ट कर सकता है, तो बैक्टीरिया को भी इन्फेक्ट कर सकता है वायरस, ये ध्यान रखना आप। तो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट कराया जाएगा उस डीएनए से और उस बैक्टीरिया को रेप्लिकेट होने दिया जाएगा। बोला ये ही मेथड यूज किया जाता है जो ई कोली ई कोली बैक्टीरिया है ना, उसके इन्फेक्शन को रोकने के लिए। अब ई कोली क्या है, एक सुपर बग है, ठीक है। सुपर बग का मतलब एक ऐसा बैक्टीरिया जिसने अपने आप को इतना डेवलप कर लिया है कि अब एंटीबायोटिक्स इसके खिलाफ काम करती ही नहीं है। तो ई कोली से अगर किसी को इन्फेक्शन हो गया ना, तो इसका मतलब ये मानो कि बहुत बुरी बीमारी लग चुकी है, क्योंकि सही होना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इन पे एंटीबायोटिक्स काम करती ही नहीं है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है। तो वही चीज़ यहाँ पर बोल रहे हैं, बोला डीएनए की एनकोडिंग करके नए डीएनए में डाल दिया जाएगा, मतलब जो फ्यूजन पेप्टाइड का जो डीएनए एनकोडिंग हो गया और उसका हम दूसरी डीएनए सर्कल में इन्फेक्शन करवाएंगे, या फिर उसमें दूसरा जो ये हमने एनकोडिंग किया हुआ डीएनए उसमें इंसर्ट कर देंगे। अब ये जो सर्कल बना हुआ है ना डीएनए का, इसको बोलते हैं प्लाज्माइड, ठीक है। तो ऐसे में ये एक से करके दो, दो से करके मल्टीप्लाई करके फिर इस डीएनए का यूज किया जाएगा इस वायरस को इनइफेक्टिव बनाने के लिए, क्योंकि अल्टीमेटली टारगेट क्या है, जो ये फ्यूजन पेप्टाइड्स अगर इनइफेक्टिव हो जाते हैं तो फिर बाद में इन्फेक्शन के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। अभी जो फाइजर, बायोएनटेक के, मॉडर्ना के या हमारे जो वैक्सीन चल रहे हैं, ये सारे एमआरएनए बेस्ड हैं। अभी जो ये वैक्सीन की बात कर रहे हैं डॉक्टर स्टीवन, वो है डीएनए बेस्ड। ये चीज़ कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अपने आप में प्रॉमिसिंग लग रही है। दूसरा, इनके पास में क्या टेस्ट और रिजल्ट्स अवेलेबल हैं, तो इन्होंने इसी मेथड पे बेस्ड जो porcine epidemic diarrhoea virus, basically ये एक ऐसा वायरस है जो कि पिग्स को इन्फेक्ट, इन्फेक्ट करता है और इन्फेक्शन भी एग्जैक्टली वैसा ही रहता है जैसा कि कोरोना वायरस ह्यूमन बीइंग को करता है। तो बोले ये जो वैक्सीन हमने तैयार किया ना, इस वैक्सीन से पिग्स की फैटेलिटी रेट को हमने बहुत हद तक बचा लिया। कि मतलब जब आउटब्रेक हुआ था ना इस पीईडीवी वायरस का, P E D, P E D V virus का, तो इसके चलते यूएसए में 10% पिग्स की डेथ हुई थी। तो हमने जब ये वैक्सीन इस टेक्निक पे, इस डीएनए वाले टेक्निक पे डेवलप करके जब पिग्स को दिया तो इन्फेक्शन से तो नहीं बचा पाया, पर जो, जो सीवियर सिम्टम्स आते हैं, सांस लेने में प्रॉब्लम हो गई, बहुत बीमारियां हो रही है, बहुत परेशानी हो रही है जीने में ही, तो वो सिम्टम्स से बचा लिया। तो ऐसे में ये डीएनए भी कहीं ना कहीं डीएनए बेस्ड जो वैक्सीन तैयार हो जाएगा ना, ये अलग-अलग वेरिएंट के वायरस अगर कोई भी स्ट्रेन का हो, पर जो फ्यूजन पेप्टाइड है ना, उन पर काम किया जाएगा। फिर लास्ट में एक ही चीज़ बोलते हैं कि बोले देखो अभी तक तो जितने भी वायरस के स्ट्रेन तैयार हुए हैं ना, उनमें फ्यूजन पेप्टाइड में ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिला है। उनकी जब डीएनए डिकोडिंग की गई ना, तो पता पड़ा कि केवल छः तरीके के फ्यूजन पेप्टाइड्स हैं। तो ज़्यादा चाहे वेरिएंट कितने भी तैयार हो गए, साउथ अफ्रीकन वेरिएंट हो गया, यूके का वेरिएंट, यूएसए का, इंडिया का, अलग-अलग वेरिएंट तैयार हो गए, पर फ्यूजन पेप्टाइड उनका मोर और लेस छः तरीके का ही है। तो ऐसे में अगर डीएनए बेस्ड हमने ये वैक्सीन डेवलप कर लिया तो हर एक वेरिएंट को वो टैकल करने में सक्सेसफुल हो जाएगा। अब देखो बात ये है कि ये सारा का सारा खेल फ्यूजन पेप्टाइड बेस्ड या इसमें अगर वेरिएशन ज़्यादा आ जाता है तो, तो कुछ कह नहीं सकते हैं, ठीक है ना। यही चीज़ यहाँ पे बोल रहे हैं, बोला फ्यूजन पेप्टाइड ही अगर म्यूटेट कर जाता है तब तो खैर क्या, बाकी ज़्यादातर चांसेस यही है कि इसमें फ्यूजन पेप्टाइड बाहर की जो स्पाइक का जो प्रोटीन है उसमें ज़्यादा चेंजेस आएगा नहीं, तो हम आराम से टैकल कर पाएंगे। और आप ये तो पता ही है कि जो कोरोना वायरस के जो अलग-अलग स्ट्रेन्स हैं इनमें बेसिकली देखा गया ना कि बाहर की तरफ जो फ्यूजन पेप्टाइड प्रोटीन है, प्रोटीन किससे बनता है, एमिनो एसिड से, और एमिनो एसिड में देखा गया तो तेरह तरीके के एमिनो एसिड्स मेनली देखे गए हैं। तो बोले इनको सबको ध्यान में रख करके हम वैक्सीन डेवलप करेंगे तो आराम से मिल जाएगा। तो इन्होंने वैक्सीन डेवलप कर लिया, अब ट्रायल होंगी, ह्यूमन ट्रायल, फिर उसके बाद में आगे की प्रोसीडिंग्स बढ़ेगी, ठीक है। आगे चलते हैं। पाकिस्तान में देखो कितना रेडिकल आउटफिट हो रहा है कि वहाँ की एक पार्टी जिसके बारे में हमने ऑलरेडी देख लिया, तहरीक लबाइक पाकिस्तान टीएलपी, उन्होंने पाकिस्तान सरकार पे इतना प्रेशर बना दिया कि फ्रेंच एनवॉय को वहाँ से भेजना पड़ रहा है पाकिस्तानी सरकार को। तो बेसिकली हुआ क्या है कि देखो नवंबर 2020 में, ठीक है, थोड़ा बहुत पाकिस्तान को एक आशा लगी जब खादिम हुसैनी रिजवी जो कि रेडिकल लीडर थे, रेडिकल इस्लामिज्म को प्रमोट करने वाले लीडर थे, उनकी डेथ हो गई थी।
तो लगा था कि कहीं ना कहीं जो ये रेडिकल पार्टी है पाकिस्तान की, तहरीक लबाइक पाकिस्तान, ये थोड़ी सी डाउन हो जाएगी, बट अभी वहाँ पर जो लीडरशिप नई आई है वो और ज़्यादा पावरफुल तरीके से अपने आप को असर्ट करने में सक्सेसफुल हो पाई है। Basically French president Emmanuel Macron ने अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट दिया था, ठीक है, कि जहाँ पर उन्होंने सेक्युलर फ्रेंच सेक्युलरिज्म को अपहेल्ड करने के लिए बोला कि freedom of speech and expression जो है वो फ्रेंच सेक्युलरिज्म का एक पार्ट है, और उसी के चलते मुझे जहाँ तक याद आ, याद आ रहा है वो प्रोफेसर थे, प्रोफेसर पैटी, ठीक है, तो उनके यहाँ पर मतलब प्रॉफिट मोहम्मद का कैरिकेचर, मतलब उनका कुछ कार्टून बना करके शो किया गया था, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा मुद्दा बन के आ गया था। तो इस चीज़ को लेकर के पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेकर के एक तरीके का ऑब्जेक्शन था, फ्रांस के साथ में रिलेशनशिप ख़त्म करने के ऊपर भी एकदम आ चुका था। तो उसी चीज़ को कंटिन्यू करते हुए पाकिस्तानी मुस्लिम इस पार्टी ने प्रेशर बनाया मिलिट्री पे और सरकार पे। जैसे कि हमने देखा कि पार्लियामेंट में भी रेजोल्यूशन इंट्रोड्यूस किया जा चुका है कि फ्रेंच जो एनवॉय है उनको हमारे यहाँ से भेजा जाए। और दूसरी तरफ अगर आप देखो तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भी यही बात कही है इसी चीज़ को कि बोला ब्लास्फेमी एक कॉमन चीज़ है वेस्टर्न कंट्रीज़ में, बट उन्होंने बिल इंट्रोड्यूस करने से पहले एक चीज़ कही कि केवल फ्रेंच एनवॉय को ही हम यहाँ से भेजें उनके घर पे, ये क्या हमारे पास में सक्सेसफुल एक अप्रोच होगी जिसके बेसिस पे वेस्टर्न कंट्रीज़ में जो ब्लास्फेमी का, जो ब्लास्फेमी मतलब धर्म की चीज़ों को अगर कोई एक तरीके से कोई उसकी बेइज्जती करे तो उसको ब्लास्फेमी बोल दिया जाता है। तो बोला इस चीज़ को हम कैसे रोक पाएंगे, बोले इसके लिए हमें और बड़े कदम लेने पड़ेंगे। तो इसी चीज़ में आप देखोगे टर्की, पाकिस्तान और मलेशिया, इनका एक नेक्सस निकल के निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। इस्लामिज़्म के अपने आप में नए एक आ, आ, कह सकते हो कि हाँ चौकीदार बन के निकल रहे हैं। जबकि सऊदी अरब इसी चीज़ को ध्यान में लेकर के पाकिस्तान से नाराज़ भी है। यूएई, सऊदी अरब ये अपनी तरफ से पाकिस्तान के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस भी लगा चुके हैं, बहुत परेशान भी कर रहे हैं कि भाई लोन जो दिया है वो रिटर्न करो। तो ये सारा मुद्दा है, थोड़ा बहुत आपको समझ में आया होगा, थोड़ा बहुत आप एक बार खुद रीडिंग मारोगे काम हो जाएगा, बाकी और ज़्यादा कुछ हमें जानने की ज़रूरत है नहीं। बाकी तो देखो मेन मेन चीज़ें हमारे हो चुकी हैं, तो इस वीडियो में यही था, क्योंकि इकोनॉमी पेज पे जो मेन चीज़ थी वो हमने ऑलरेडी देख ली है, कि कुछ और बच नहीं रहा मुझे, जहाँ तक वर्ल्ड पेज हमारा हो ही गया था, इकोनॉमी पेज पे हो गया, ठीक है, कुछ भी बाकी नहीं है। So thank you very much for watching this video.